नमस्कार दोस्तों मैं हूँ पूर्वी शुकला और आप देख रही हैं बोल्सकाई अक्सर देखा गया है कि कई मजबूत रिष्टे एक जूट की वजह से तूट जाते हैं दरसल वो सिर्फ एक जूट नहीं होता बलकि कई जूट को जनम देनी की वजह बनता है और यही वजह दो प्यार करने वालों को जुदा कर देती है आप किसी के साथ रिलेशनशिप में हैं तो उनकी चोटी मोटी गलतियां और जूट तो माफ किये जा सकते हैं हालकि अगर कोई लगातार आपसे जूट बोल रहा है या चीजें छिपा रहा है तो यही वो वक्त होता है जब आपको सोचना है कि इस रिश्टे का आखिर भविशिक क्या होने वाला है हालकि जूट या सच का पता लगाना इतना आसान नहीं है फिर भी आज इस वीडियो में हम आपको कुछ टिप्स बता रहे हैं जिनके जरीए आप पार्टनर का जूट पकर सकते हैं एक्सपर्ट की माने तो जूट बोलने वाला इंसान पूरी तयारी करके रखता है जैसे वो किसी भी घटना को एक्सप्लेन करने के लिए पुक्ता सबूत देता चलेगा अगर आपको इन सब पर यकीन नहीं हो रहा तो ऐसे सवाल पूछ लीजे जिसकी उनको उमीद ही ना हो हो सके तो उन्हें खुद कन्फ्यूज कर दीजे ताकि वो अपनी बनाई हुई स्टोरी ही भूल जाएं एक्सपर्ट की माने तो सच बोलने वाले हमीशा आपकी आँखों में देखकर बात करेंगे वही जूट बोलने वाले बोलने में गलतियां करते हैं और बेहद नाट की ये तरीके से चीजों को समझाते हैं इसके अरवा ये लोग हाथ पर ज्यादा चलाएंगे या सिर हिलाएंगे साथी हाई पिच या चला कर बात करने लगेंगे अगर आपको लगता है कि किसी मामले में आपके साथी ने आपसे चूट बोला है तो बहुत संभव है कि वो आपका ध्यान उस बात से हटाने की कोशिश करें हो सकता है कि वो जबरदस्ती का गुस्सा ओड़ ले या सिर दर्द या बीमार होने का बहाना बना ले जिससे आप वो टॉपिक ही ना शुरू कर पाएं इस तरह इन टिप्स को फॉलू करके आप अपने पार्टनर के जूट को पकड़ सकते हैं जोटी मोटी नोग जोग तो हर रिष्टे में होती रहती है लेकिन एक जूट रिष्टे को खोकला बना देता है इस वीडियो में फिल हाल इतना ही हम जल्द लौटिंगे ऐसी ही वीडियोस के साथ तब तक के लिए देखते रहिए बोल सकाए